किसान भाई नमस्कार, मैं हूं आपका किसान दोस्त विजय मौर्य और आप लोग देख रहे हैं YouTube channel number one Kheti Baadi. किसान भाई, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टमाटर की तमाम हाइब्रिड किस्मों में से सिजेंटा कंपनी के Saaho 3251 वैरायटी के बारे में। जैसे इस वैरायटी से टमाटर की खेती करने का सही समय क्या है और इसके लिए उपयुक्त मिट्टी कौन सी है, इस वैरायटी के टमाटर की फसल में पौध रोपाई के कितने दिनों बाद पहली हार्वेस्टिंग शुरू हो जाती है और ये हार्वेस्टिंग लगभग कितने महीनों तक चलती रहती है, इसके फल का कलर, साइज व आकार कैसा होता है व वजन कितना होता है, एक एकड़ खेत की रोपाई के लिए यानी एक एकड़ खेत में पौध रोपाई के लिए कितने ग्राम बीज की आवश्यकता होती है और लगभग एक एकड़ खेत से इसका कितना उत्पादन हो जाता है और इस वैरायटी के टमाटर की फसल में कौन-कौन से रोग लगते हैं और इस वैरायटी को भारत के किन-किन राज्यों में किस विधि से बुआई करके लंबे समय तक लगातार भयंकर उत्पादन ले सकते हैं, इन सब के बारे में संपूर्ण जानकारी आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को देने वाले हैं। तो जो भी हमारे किसान भाई बंधु इस चैनल पे पहली बार आए हैं या अभी तक जिन किसान भाइयों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाले आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर लें, ताकि आप लोगों को ऐसे ही Kheti Baadi से संबंधित सही सटीक व व्यवहारिक जानकारियां समय समय पे मिलती रहे। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब बात करते हैं कि सिजेंटा कंपनी के Saaho 3251 वैरायटी से टमाटर की खेती करने का सही समय क्या है। वैसे तो किसान भाई इस वैरायटी से टमाटर की खेती आप वर्ष के बारह महीना कभी भी कर सकते हैं, यानी कभी भी बीज की नर्सरी तैयार कर पौध रोपाई करके पौधे से उत्पादन ले सकते हैं। पर अगर उपयुक्त समय की बात करें तो जुलाई से लेकर फरवरी तक उपयुक्त समय माना गया है। इस दौरान अगर आप बीज की नर्सरी तैयार कर पौध रोपाई करते हैं तो पौधे से अच्छा खासा उत्पादन ले सकते हैं। मिट्टी की बात करें किसान भाई तो इस वैरायटी से टमाटर की खेती आप हल्की व भारी दोनों ही तरह की मिट्टी में बड़े ही आसानी से टमाटर की खेती कर सकते हैं। पर उपयुक्त मिट्टी की बात करें तो जिस भी खेत की मिट्टी का पीएच मान सात से लेकर साढ़े आठ के बीच का हो, इसके लिए बहुत ही उपयुक्त मिट्टी माना जाता है और ऐसी मिट्टी में टमाटर की फसल में बहुत ही भयंकर उत्पादन होता है। फसल हार्वेस्टिंग की बात करें किसान भाई, इस वैरायटी के टमाटर की फसल में पौध रोपाई के पैंसठ से सत्तर दिन के बीच में पहली हार्वेस्टिंग शुरू हो जाती है और ये हार्वेस्टिंग लगभग लगभग छह से सात महीना तक लगातार चलती रहती है, जो कि आपकी देखरेख और मैनेजमेंट के ऊपर निर्भर करता है कि इस वैरायटी से आप कितने समय तक लगातार उत्पादन ले सकते हैं। इसके फल के कलर की बात करें तो पकने से पहले हल्का हरा और पकने के बाद गहरा लाल हो जाता है।
आकार की बात करें तो अर्धगोलाकार यानी चपटा गोल होता है। वह वजन की बात करें किसान भाई तो प्रति फल का वजन जो है वह 80 से 90 ग्राम के बीच में होता है, जो देखने में काफी ज्यादा आकर्षित लगता है। और यही कारण है कि इस वैरायटी के टमाटर की फसल मार्केट में अन्य वैरायटियों की अपेक्षा जल्दी और अच्छे दाम पर बिक जाती है। प्रति एकड़ बीज दर की बात करें किसान भाई तो एक एकड़ खेत में पौधरोपाई के लिए 50 से 60 ग्राम बीज की आवश्यकता होती है। लेकिन ये चीजें कहीं ना कहीं आपके ऊपर निर्भर करती हैं कि आप इन बीजों में कितना परसेंट बीज जर्मिनेट कर पाते हैं। पौधरोपाई की बात करें तो पौधे से पौधे की दूरी डेढ़ से दो फीट और लाइन से लाइन की दूरी जो है वह तीन से साढ़े तीन फीट पर करके तार बांस की सहायता से पौधे की बधाई करते हैं तो पौधे की लंबाई जो है वह पाँच फीट से लेकर साढ़े पाँच फीट तक होती है। अगर प्रति एकड़ उत्पादन की बात करें तो इन वैरायटियों में 35 से 40 क्विंटल तक उत्पादन होता है। लेकिन ये चीजें कहीं ना कहीं आपकी देखरेख और मैनेजमेंट के ऊपर निर्भर करता है किस वैरायटी से आप प्रति एकड़ कितना टन उत्पादन ले पाएंगे। बात करते हैं कि इस वैरायटी से टमाटर की फसल में आखिर कौन-कौन से रोग लगते हैं, क्योंकि किसान भाई यदि आप टमाटर की खेती करने जा रहे हैं और बीज का सिलेक्शन कर रहे हैं और बीज का सिलेक्शन करते समय ही आपको ये पता चल जाए कि हाँ इस वैरायटी में इस तरह की समस्याएं आती हैं और आप उसका पहले से ही समाधान निकाल लेते हैं, तो आप अपनी फसल से बेहतर उत्पादन ही नहीं बल्कि उस उत्पादन का बहुत ही जबरदस्त मंडी भाव ले सकते हैं।
आप पाएँगे।
तो ऐसे में यह आप लोगों को जानना बहुत ही अनिवार्य है। तो इस वैरायटी में जो है लेट लाइट, अर्ली ब्लाइट और लीफ कर्ल वायरस जैसे फंगस आदि रोग लगते हैं, जिनका यदि आप समय पर नियंत्रण कर ले जाते हैं तो आप अपनी फसल से बेहतर उत्पादन ही नहीं बल्कि उस उत्पादन का बहुत ही जबरदस्त मंडी भाव ले सकते हैं। किसान भाई अब बात करते हैं कि सिजेंटा कंपनी के Saaho 3251 वैरायटी से भारत के किन किन राज्यों में टमाटर की खेती सफलतापूर्वक कर सकते हैं। तो किसान भाई हम आप लोगों को बताते चलें कि यदि आप यूपी से हैं, हरियाणा से हैं, पंजाब से हैं, बिहार से हैं, राजस्थान से हैं या कर्नाटक से हैं या तमिलनाडु से हैं या आप स्क्रीन में दिख रहे किसी भी राज्य से हैं, तो आप इस जगहों पर जो है इस वैरायटी से टमाटर की सफल खेती करके बहुत ही अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। किसान भाई उम्मीद करते हैं वीडियो में दी गई जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी होगी। यदि अच्छी लगी हो तो अन्य किसान भाइयों के हित में वीडियो को शेयर कर चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।